एक सवाल का टाइम हमारे पास, माइक नंबर एक से हम हिंदु है, हमारा नाम निवारन सरकार राइगांज घार अपसे दूचार बात एक साथ हम पूछ लेंगे, इसके बात बैठ जाएंगे पहला बात यह है हमारा, जो हम हिंदु होकर के मुसलमान भायों से क्या बोलके मिलेंगे सलाम आलेकुम तो देने सकते हैं भाई साब का अच्छा सवाल है, आखरी सवाल अच्छा सवाल है कि हम मुसल्मान भाईों से क्या बोल के मिलेंगे सलाम आलेकुम तो नहीं बोल सकते क्या आपके शास्त्र में लिखा सलाम आलेकुम नहीं बोलने का लिखा नहीं लिखा ना भाई तापका सवाल है कि मुसल्मान भाई से मिलते है तो क्या सलाम आलेकुम बोल सकते हैं और इस सवाल पहले भी किसी ने पूचा कि मुसल्मान भाय जब गैर मुसल्म से मिलते है तो वालेकुम सलाम कह सकते है क्या गैर मुसल्मान को सलाम कह सकते हैं ये सवाल बरावन न क्योंकि अइक हदीश है साइब बुखारी की जिल्द नमबर आंट अदीश नंबर सिक्स ħू फाइफ सैवन के लिका है कि अल्ला के रसुल फर्माते हैं जब यहूदी आप से कहते अस्साम आलेस्पम्टM का मतलब आप पे मौथ हो जब यहूदी आपसे कहते अस्साम अलेकुम तो आप कहो वालेकुम मतलब आप पे भी हो तो यह अगर यहूदी आपसे कहते है आप पे मौत हो अस्साम अलेकुम वो ट्विश्ट करते थे मरोडते थे अस्साम अलेकुम मतलब अस्साम अलेकुम तो आप जवाब दो वालेकुम आप पे भी तो इस बुनियाद पे अक्सर मुसल्मान समझते है कि हम गैर मुसलिम को अससलाम वालेकुम नहीं बो सकते वालेकुम सलाम नहीं बो सकते इसलिए अक्सर कोई गैर मुसलिम सलाम कहता है तो मुसल्मान कहते है वालेकूम अभी इस इक्तिलाफ को जानने के लिए मैं तहकीक करना पड़ेंगा कुरान और साही हदीथ के मताबिक और मैंने इसकी गहराई से तहकीक की है कुरान के मताबिक तफ्सीर के खुर्दूबी पड़ा तबरी पड़ा इबने खसीर पड़ा कई हदीथ पड़ा और जो मेरी तहकीक का में निचोड़ा आपको देता हूँ इक्तिलाफ क्यों के दिया हमें जब इबने अबास अभास अभान से पूचा गया था इस आएत के बारे में जिसकी तिलावत मैंने तक्रीर में की सुर निसा सुरा नंबर चार आएत नंबर च्छे आसी वइदा हुईतुम बितहितिम फहयू बिहसल मिन्हा औरुदूह इननल्ला काना लिकुलेश नहीबा यही अगर आपको कोई अच्छे तरीके से मिलता है यह आयत के मताबिक अगर गैर मुस्ůमान आपको ग्रीट करे शलाम दे तो क्या जवाब देना कऊए तो अबने अबास रदेलौन कहते की आयत सो साफ है अगर कोई भी आपको सलाम कहता है चाहे मुस्लिम हो चाहे मजूस हो चाहे गैर मुस्लिम हो कोई भी आपको सलाम करता है कुरान कहता है आपको और भैतरीन तरीके से सलाम कहना चाहिए या कमस कम उतना अल्ला हिसाब रखने के लिए सबसे भैतरीने तो इस आयत के मताबिक इबन अबास रदेलावन कहते है जो बड़े साहबाते अगर गैर मुसलिम सलाम करते है आपको वालेकुम सलाम बहतरीन तरीके से करना चाहिए लेकिन उल्माओं में इक्तिलाफ है कुछ उल्मा कहते हैं नहीं ये बहतरीन जो लफ़े सिर्फ मुसल्मान के लिए गैर मुसल्मान के लिए जिम्मी के लिए सिर्फ उतना ठीके मान लो तो अगर वो सलाम करते आपको वालेकुम सलाम बोलना चाहिए कमस कम उतना तो बोलना चाहिए ये वालेकुम ता सिर्फ वालेकुम ता अगर कोई आपको मौत बोले तो अगर कोई गहर मुसलमान, अससलाम거든 बोले तो इबने अबास कहते है, रद्शलावन बहतर करो या उतना कुछ उल्मा के दिने, सरी उतना तो कोई गहर मुसलमान सलाम करे तो कमस कम उतना तो फर्ज है और अच्छा कर सके वालेकुमस्सलाम और रहमतुला तो बेतर है तो इसमें कोई दोराई नहीं कि अगर गैर मुसल्मान आपको सलाम करे आपको वालेकुमसलाम बोलना फर्दे कुरान के मताबिक सुरे निसास सुरा नमबर चार आयत नमबर च्छासी अभी दूसरा सवाल आता है क्या मुसल्मान गैन मुसल्मान को सलाम कर सकता है पहल कर सकता है कहने इस पे एकतलाफ है इस पे एकतलाफ है एकतलाफ क्यों है क्योंकि एक हदीस है महमसलासलाम की तो मुत्तफिक अलेक है बुखारी में भी या मुस्लिम में भी से मुस्लिम में लिखा है जिल्द नमबर 3 में किताब उसलाम में हदीफ नमबर 5, 3, 8, 9 इसमें लिखा है कि मुम्मस अलब सुन्वाओं फर्माते है कि जबी भी आप कोई यहूद या नसारा को गुजरते हुए देखे तो उन्हें सलाम मत करो सलाम मत करो उनका रास्ता तंग करो तो यह अगर आप कोई इसाई या यहूदी को देखते है तो सलाम मत करो उनका रास्ता तंग करो लेकिन एक दूसरी अधिस है दूसरी अधिस है भुखारी की है जिल्द नमबर आंट अधिस नमबर छे, दो, पांच, चार इसमें अल्ला कर रसुल फर्माते हैं अगर साथ में लोग को मिलते थे जिसमें मुसल्मान भी है गेर मुसलिम भी है काफिर भी है इसाई भी है यहुद भी है तो अल्ला की रिसुल फर्माते थे अस्सलाम वालेकुम आप पे सलामती हो और उनको अल्ला के करीब आने की दावत देते थे तो इससे साफ जाहर है हदीश से कि अगर मिक्स गैदरिंग है तो आप सलाम कह सकते हैं इसमें कोई दोरा ने जो एक्सिलाफ आता है कि सिर्फ अगर एक गैर मुस्लिम को मिले तो क्या आप पहल कर सकते के सलाम में जब आप कुर्टूबी पढ़ते हैं इसके अंदर जब ओईना है ओईना ओईना से पूछा गया था रदिलावान उनसे पूछा गया था कि गैर मुस्लिम को सलाम करने में आयत नमबर आट में के अला सुभानव टाला ने कहा जो लोग आपको अपने घर से नहीं निकालते हैं जो आप के दीन को गाली नहीं देतें उनके साथ अمن से रहे जश्ट रहे और अच्छा बरताओं करें काल ठाला जो लोग जश्ट है उनके साथ है जो लोग रितरी मिषान इबराइमronics अले में और अबराइम्Alright स्थेस्थ सितरा क्रास रिफरन्स क्रास रिफरेंट्स सब कुरान से जवाब हैं क्रास रिफरेंट्स अभ सोर मर्यम पढ़ो सूरा नमबर 19 आयत नमबर 47 इसमें लिखा है कि जब अब्राहिम मेले सलाम के वालिद तो मुश्रिक थे जो काफिर थे जब अब्राहिम मेले सलाम को घर के बार निकालते तो सुरे मर्यम सुरा नंबर उन्नीस आयत नंबर फॉर्टी सेवन में फरवाते काला सलामन अलैका अब्राहिम मेले सलाम ने अपने वालिद से कहा आप पे सलामती हो पुरान कहता है कि अब्राहिम मेले सलाम में सबसे अच्छी मिसाल है अब्राहिम मेले सलाम ने अपने मुश्रिक अपने काफिर वालिद को कहा सलाम आलेकुम तो ये बुनियात पे अक्सर नमबर पचीस, आयत नमबर 63 63 में लिखा है कि मुमिन वो है जो दुनिया धर्ती पे आज़ी के साथ चलते है और जब भी जाहिल लोग से मिलते है तो कहते हैं कालू सलामा सलाम अलेकुम यह कुरान के आयत है, मुमिन वो है जो आज़ी हुमिलिटी से धर्ती पे चलते है और जब जाहिल से मिलते हैं कालू सलामा आप पे सलामती हो और पूरो कुरान मजीद कुरान मजीद सुरे कसस की आयते सुरान नमबर 28 आयत नमबर 55 इसमें लिखा है कि जब भी कोई गेर मुस्लिम काफिर अगर इसलाम के खिलाब बात कर रहा है बेहरमती कर रहा है तो आप को आप पे आपके अमाल मेरे पे मेरे अमाल आप पे सलामुन अलाईकुम ओ जाहिल जो इसलाम को गाली दे रहा है कुरान कह रहा है सुरे कसस में सुरा नमबर 28 आयत नमबर 55 उसमें कहता है के आपके अमाल आप पे मेरे अमाल मेरे पे सलामुन अलाइकुम आप पे सलामो तो इस collectors के नजडि questi stiff मांते है कि आप सलाम गैर-मस्लिम को कर सकते है उनका जवाब भी दे सकते हैं फिर भी कुछ सला-फुलम्मा है जो आज भी कहते है کہ آپ غیر مسلم کو سلام نہیں کر سکتے لیکن اکثر کہتے آپ سلام کر سکتے کیونکہ دلیل ہے قرآن اور صحیح حدیث سے تو جب بھی سلف علماء میں اختلاف ہوتا ہے تو میں بھی تحقیق کرتا ہوں ان کے دلیل دیکھتا ہوں دلیل دیکھتا ہوں قرآن اور صحیح حدیث سے پھر العلماء کے طرف جاتا ہوں اس عالم کی سائیڈ لیتا ہوں جو مجھے لگتا ہے قرآن اور حدیث کے اور قریب ہے اسی لئے پوچھا گیا تھا ابن مسعود رضی اللہ ون ابن مسعود رضی اللہ ون तो इतने बड़े साहबा थे वो مسلمان को भी गैर مسلمان को भी सेलाम करते थे तो एक शख्स ने पूचा ابन مسعود رضی اللہ ون गैर मुस्लिम को सलाम करना तो खला ते आप क्यों करते ये उनका हक है ابन مسعود ने कहा अबु उसामा एड़ेलावन उनसे पूचा गया था कि आप गैर मुस्लिम को सलाम क्यों करते हैं जब भी जाते थे मुसल्मान को भी सलाम करते थे गैर मुसल्म को भी करते थे क्यों करते तो उन्होंने कहा कि हम मुसल्मान का फर्द है के हम रहमत पहलाए इसलिए मैं गेर मुसलमन को सलाम करता हूं और मेरे जवाब के आखना हैं में कहना चाथा हूं के सुरे अंबिया की आयद सुरा नमबर 27 आयद नमब 1207 में अल्ला ताला ओना परमाते है وَمَा अरसलना का इल्ला रहमत दालिलालामीन कि हमने मुहम्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म को मैं खतम करता हूँ और